Hi everyone, welcome to Scoreplus. This is Shailendra Pandey, your physics educator. प्यारे बच्चों, आज आप लोग को रिवाइज करवाने वाले हैं chapter work energy and power. देखो, इस चैप्टर में पहली बात तो बहुत ही आसान सा चैप्टर है, बहुत ही अच्छा चैप्टर है, राइट। क्वेश्चन जरूर आता है इस चैप्टर से। दो चार इंपॉर्टेंट चीजें इस चैप्टर में। सबसे पहली चीज है वर्क क्या है, फिजिक्स की लैंग्वेज में वर्क क्या है। तो प्यारे बच्चों, अगर कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जिस पर कुछ भी फोर्स लग रहा है और वो फोर्स उस ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस कर रहा है, जैसे मान लो ये कोई ऑब्जेक्ट है, इस पे एफ फोर्स हमने लगाया और एफ फोर्स लगा करके ऑब्जेक्ट जो है वो कुछ डिस्प्लेसमेंट कर गया। लेट अस सपोज डी के बराबर डिस्प्लेसमेंट है। फिलहाल अभी जो डिस्प्लेसमेंट है और फोर्स है, चेक करिए दोनों सेम डायरेक्शन में है। तो ऐसे में हम लोग वर्क को डिफाइन करते हैं, work is defined as the product of force and displacement, जो कि आप क्लास नाइन्थ में पढ़ते हो, राइट, कि भाई फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का जो प्रोडक्ट है वो वर्क कहलाता है। लेकिन अगर कभी ऐसा सीन हो कि भाई ये ऑब्जेक्ट है, इस पे एफ फोर्स लग रहा है जो कि किसी थीटा एंगल पर है और ऑब्जेक्ट यहाँ कहीं पर डिस्प्लेसमेंट कर रहा है, यानी कि डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में इस बार कुछ एंगल थीटा है, राइट। तो ऐसे में प्यारे बच्चों वर्क को डिफाइन किया जाता है एफ डी कॉस थीटा से, यानी कि आप यहाँ पर ये कह सकते हो कि हम लोगों ने फोर्स का कंपोनेंट किया, फोर्स का वो कंपोनेंट हम लोगों ने कंसीडर किया है जो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में, यानी कि एफ कॉस थीटा, यानी कि F cos theta multiplied by D is the work. इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों क्या हुआ, वर्क क्या है, work is the product of displacement and component of force in the direction of displacement, right. तो दोनों का डायरेक्शन अगर सेम है तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट कहेंगे, उनके बीच में अगर कुछ भी एंगल है तो हम उसको एफ डी कॉस थीटा कहेंगे। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखो, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, और क्योंकि कॉस थीटा आया है इसलिए इसको हम लोग डॉट प्रोडक्ट से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। So work is also defined as the dot product of force vector and displacement vector, right. तो अगर आप ध्यान से समझ रहे हो तो वर्क को एक्सप्लेन करने में तीन फैक्टर्स काम में आते हैं। पहला क्या है फोर्स, दूसरा डिस्प्लेसमेंट और तीसरा उनके बीच का एंगल, राइट। उसी के बेसिस पर हम लोग डिफाइन करेंगे कि वो वर्क कैसा है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन हमारे पास, a stone of mass m is tied to a string of length L at one end and by holding second end it is whirled into a horizontal circle, calculate the work done, right. देखो एक चीज समझो, अगर एक रस्सी है बेटा और उस रस्सी से हम लोगों ने सर्कुलर मोशन किया है इस तरीके से, ये मान लीजिए सेंटर है, ये रस्सी है और इस तरीके से आपने उसको घुमा करके एक सर्कुलर मोशन किया। तो पहली बात एक चीज ये समझ लो, यहां पर प्यारे बच्चों फोर्स जो होता है वो हमेशा सेंटर की तरफ होता है, that is centripetal force, और वेलोसिटी जो होती है वो हमेशा टेंजेंशियल होती है, और जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट भी होता है, ये हम सब लोग जानते हैं। यानी कि फोर्स और वेलोसिटी के बीच का एंगल जो है वो 90 है, so force is perpendicular to velocity. और दूसरी बात हम कह सकते हैं कि भाई जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है। That means force और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर हो गए, एंगल जो है 90 हो गया, कॉस 90 जीरो होता है, so work done is zero, right. तो यहाँ कुछ भी ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। सर्कुलर मोशन में वर्क डन हमेशा जीरो के बराबर होता है क्योंकि एंगल वहाँ पर 90 है, राइट। चलिए, work done by a constant force. तो अभी तक जो हम लोग डिस्कशन कर रहे थे वो एक कांस्टेंट फोर्स का ही डिस्कशन था, यानी कि आप फॉर्मूला लिख सकते हो F vector dot D vector या F vector dot S vector. Displacement को अगर एस वेक्टर से दिखा दे तो एस वेक्टर हम लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर फोर्स को हम लोग इस फॉर्म में रखें, यानी F X I cap, F Y J cap, F Z K cap, similarly displacement को रखें X I cap, Y J cap plus Z K cap, तो आप इनका अगर जब डॉट प्रोडक्ट करोगे तो डॉट प्रोडक्ट तो वैसे भी बड़ा सिंपल होता है भाई। आई वाला टर्म आई से मल्टीप्लाई होगा, जे वाला जे से मल्टीप्लाई होगा और के वाला टर्म के से मल्टीप्लाई होगा। तो F X into X, F Y into Y, F Z into Z, तो ये हमारा वर्क का एक्सप्रेशन बन जाएगा। और डायमेंशन अगर देखें वर्क का तो that is M L two T minus two, simple है। एस आई यूनिट जूल है, सी जी एस यूनिट अर्ग है, वन जूल टेन की पावर सेवन अर्ग के बराबर होता है। ये आप लोगों को पता होगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, राइट। तो आइए देखते हैं, ये देखिए क्वेश्चन भी हमारे पास आ गया है। इस क्वेश्चन में हम लोग को प्यारे बच्चों फोर्स गिवन है। फोर्स को बहुत ध्यान से देखो, ये जो फोर्स है three I cap minus two J plus K cap, तो ये एक कांस्टेंट फोर्स है क्योंकि इसमें एक भी वेरिएबल टर्म नहीं है, यानी एक्स वाई जेड जैसे टर्म इसमें नहीं है। In carrying a particle from point this to point this, देखो अगर हम लोग किसी एक पार्टिकल को ए पॉइंट से बी पॉइंट तक ले गए हैं तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर जो होगा that will be A B vector, और ए बी वेक्टर का मतलब होता है position vector of B minus position vector of A, right. हमेशा के लिए दिमाग में एकदम सेट कर लो, ए बी वेक्टर अगर है तो उसका मतलब position vector of B minus position vector of A. अब बी का पोजीशन वेक्टर बहुत ध्यान से समझिएगा, that is three I cap plus six J cap minus two K cap minus position vector of A अगर हम लोग देखें तो that is minus two I cap plus J cap plus three K cap.
लाइक this. इसको अगर हम लोग देखें तो ये प्लस हो जाएगा, यानी कि that is five i cap plus five j cap minus two के माइनस थ्री के करेंगे तो माइनस का फाइव के कैप। ये हमारे पास प्यारे बच्चों डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आ गया है और फोर्स वेक्टर हमारे पास वो दिया था, और अगर हमें वर्क कैलकुलेट करना है तो that is simple force vector dot displacement vector. अब आप समझो फोर्स वेक्टर में आई का टर्म है फाइव, सॉरी डिस्प्लेसमेंट में, और फोर्स में है थ्री, तो ये बनेगा प्लस यहाँ पर फिर से है फाइव, वहाँ पर है माइनस टू, यहाँ पर है माइनस फाइव, वहाँ पर है फोर। तो आइए इसको सिंप्लीफाई करते हैं, fifteen minus ten minus twenty, so that is minus का fifteen joule. So work done जो यहाँ पर हुआ that is minus का फिफ्टीन जूल। ये हम इस तरीके से प्यारे बच्चों हम लोग आंसर दे सकते हैं। सो, अब अगला कॉन्सेप्ट हमारे पास work done by a variable force. आइए वेरिएबल फोर्स देखते हैं। देखो कोई भी ऐसा फोर्स जो कि टाइम के साथ चेंज हो रहा हो, पोजीशन के साथ चेंज हो रहा हो, तो जनरली पोजीशन के साथ चेंज होने वाले फोर्सेस यहाँ पर होते हैं। उनकी वजह से जब भी आपको वर्क कैलकुलेट करना होगा तो फिर आपको मेथड ऑफ इंटीग्रेशन में जाना होगा, यानी कि वर्क जो है that is integration of F vector dot D R vector, right. यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, जो डी आर वेक्टर है वो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, और क्योंकि अब वेरिएबल फोर्स है तो डिस्प्लेसमेंट भी आपका जो है वो तीनों डायरेक्शन में हम वेरिएबल मान रहे हैं। D x i cap plus d y j cap plus d z k cap. इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन अक्सर आपके एग्जाम्स में आ जाया करते हैं, अगर स्कूल में करवाया गया होगा तो इस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं। देखिए इस पर अभी आगे हम लोग न्यूमेरिकल होगा तो वो भी मैं कराता हूँ। अब समझो यहाँ पर जो फोर्स है आपका वो अगेन वेक्टर फॉर्म में है। डिस्प्लेसमेंट मैंने बोला d x i cap plus d y j cap plus d z k cap मानेंगे। जैसे ही आप डॉट प्रोडक्ट करोगे आप सबको बड़े अच्छे से पता है f x d x plus f y d y plus f z d z आएगा। और इंटीग्रेशन जो है वो हम एक्स के रिस्पेक्ट में जब करेंगे तो एक्स वाले कोऑर्डिनेट्स रखेंगे, वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे वाई कोऑर्डिनेट्स होंगे, और जेड के रिस्पेक्ट में रखेंगे तो जेड कोऑर्डिनेट्स होंगे, राइट। हाँ ये देखिए हमारे पास एक क्वेश्चन भी आ गया है इस टाइप का, आप देखो जरा। कह रहे हैं force, a position dependent force seven minus two x plus three x square acts on a small body of mass 2 kg and displaces it from 0 to 5. Calculate work done in joules. देखो यहाँ वर्क डन कैलकुलेट करना है और फॉर्मूला होता है force vector dot displacement vector, right. Displacement vector, क्योंकि यहाँ पर एक बात समझिएगा, जो फोर्स है वो केवल और केवल चेक करो एक्स पर डिपेंडेंट है। जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो भी 0 से 5, वो भी केवल एक्स डायरेक्शन में हुआ, यानी कि ये तो सिंपल वाला क्वेश्चन हो गया। So that is integration of, you can write 7 minus two x plus three x square times d x, right. Dot product जब करोगे तो आपको पता है ये फोर्स एक्स डायरेक्शन में ही था, डी एक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा और लिमिट भी बड़ी सिंपल है, that is from 0 to 5। ये क्वेश्चन मजेदार प्यारे बच्चों तब बन सकता था जब, अ, जब यहाँ पर एक्स और वाई दोनों पर बेस्ड आपको फोर्स दिया जाता। मतलब अगर ये फोर्स आपका एक्स और वाई दोनों पर डिपेंडेंट होता तब ये क्वेश्चन ज्यादा अच्छा बन सकता था। So this will become seven x minus x square plus x cube, ये हमारा इसका इंटीग्रेशन आया and that is from 0 to 5। जैसे ही आप 5 रखोगे that will become 35 minus 25 plus 5 का क्यूब यानी कि 125, और 0 रखोगे तो सारे टर्म 0 हो जाएँगे। तो ये प्यारे बच्चों क्या बन जाएगा, 125 में से 25 गया 100, 100 और 35 करेंगे तो 135 जूल्स। ये हमारे पास वर्क की वैल्यू आ जानी है, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सा एक क्वेश्चन हमारा हो गया, right. Now nature of the work done. तो वर्क जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, depending on the value of cos theta और you can say angle. बहुत ध्यान से समझिएगा, अगर एंगल एक्यूट है, अगर एंगल एक्यूट है यानी कि लेस देन 90 है, जीरो से बड़ा और 90 से छोटा है, तो ऐसे में प्यारे बच्चों वर्क जो है वो पॉजिटिव होता है। अगर एंगल 90 डिग्री है तो सबको पता है कॉस 90 जीरो है, इसलिए वर्क डन जीरो होता है। अगर यही एंगल आपका ऑब्ट्यूज है यानी कि 90 से बड़ा है और 180 से छोटा है, तो ऐसे में work done will be negative, right. So depending on the angle theta you can define as positive, negative and zero work. अब एग्जांपल्स देखो, निगेटिव वर्क की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखो फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ हो रहा है, जो एंगल है चेक करिए एंगल is greater than 90, और जब भी एंगल ग्रेटर देन 90 होता है यानी ऑब्ट्यूज होता है, कॉस थीटा निगेटिव होता है, that's why work done is negative. यहाँ पे देखो जब कोई ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रहा है तो work done by friction force आपसे पूछ रहे हैं। भाई ऑब्जेक्ट ऊपर जाएगा तो डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो रहा है, बट फ्रिक्शन तो नीचे लगेगा ना, फ्रिक्शन अपोजिंग फोर्स होता है। तो यहाँ पर एंगल देखो 180 है, कॉस 180 माइनस वन होता है, so again work done is negative. यहाँ पर देखिए वर्क डन बाई ग्रेविटी पूछ रहे हैं, ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है, ग्रेविटी तो नीचे ही लगेगा, एंगल 180 है, तो again work done here is negative. अब आ जाओ जीरो वर्क पर। अगर फोर्स परपेंडिकुलरली अपवर्ड लगे यानी नॉर्मल रिएक्शन की बात हो रही है और डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ हो रहा है, तो नॉर्मल रिएक्शन की वजह से वर्क कितना है, zero, right. Similarly circular motion में तो हम लोग न्यूमेरिकल भी कर चुके हैं, वर्क डन जीरो होता है। यहां पर चेक करिए, आपको ये बात दिखा रहे हैं कि भाई अगर डिस्प्लेसमेंट ही जीरो हो जाए, अगर डिस्प्लेसमेंट ही जीरो हो जाए तो भी प्यारे बच्चों वर्क डन जो है वो जीरो हो जाएगा। तो वर्क के जीरो होने के क्या है भैया कंडीशंस, या तो फोर्स जीरो हो जाए, या तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाए, या तो एंगल 90 डिग्री हो जाए। इन तीनों में से कोई भी एक कंडीशन होगी तो वर्क डन आपका जीरो हो जाएगा।
नेक्स्ट देखो, पॉजिटिव वर्क की बात कर रहे हैं भैया, एंगल एक्यूट है, राइट। यहाँ पर देखो वेट डाउनवर्ड लग रहा है, ऑब्जेक्ट जा भी नीचे रहा है, मोशन अंडर ग्रेविटी हो रहा है, एंगल जीरो है, right. So again work done is positive. यहाँ पर work done by friction force on the block A की बात कर रहे हैं। अगर बी वाले ब्लॉक पर प्यारे बच्चों, अगर बी वाले ब्लॉक पर आप फोर्स ऐसे लगाओगे तो बी पर जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा वो पीछे लगेगा, बट ए पर जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा वो आगे लगेगा। बात समझ रहे हैं? तो ए वाले पर अगर आपसे कहा जाए कि भाई work done by the friction force on A बताओ, तो ए वाले पर तो फ्रिक्शनल फोर्स आगे लग रहा है ना, इसका मतलब that work done is positive. तो एक बात ये दिमाग में रख लो कि ये मत रट लेना कभी भी कि भाई फ्रिक्शन की वजह से वर्क हमेशा निगेटिव ही होता है, ऐसा नहीं है। फ्रिक्शन हमेशा अपोजिंग फोर्स नहीं होता है, ये बात मैंने प्रीवियस चैप्टर में भी आपको बताया था। फ्रिक्शन एक ऐसा फोर्स है जो रिलेटिव मोशन को अपोज करता है, राइट। मोशन को अपोज नहीं करता, रिलेटिव मोशन बिटवीन सरफेसेस को अपोज करता है। ये बात ध्यान रखिएगा, इस एग्जांपल से बहुत अच्छा ये बात प्रूफ हो रहा है। Now graphical method देखो भैया, अगर कभी भी आपको फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ दिया जाए तो क्योंकि यहाँ पर हम डिफाइन करते हैं कि भाई वर्क जो है that is integration of force vector dot displacement vector. Integration का मतलब ही होता है एरिया अंडर the curve, यानी area under force displacement graph will provide you the value of work. यानी कि यहाँ पर अगर मेरे प्यारे बच्चों आप ध्यान से देखें तो ये वाला वर्क जो है वो पॉजिटिव है और ये वाला जो वर्क है वो हमारा निगेटिव वर्क है, राइट। ये पॉजिटिव वर्क है और ये वाला वर्क हमारा निगेटिव वर्क है। तो अगर आपको टोटल वर्क डन निकालना है तो बस ऊपर वाला वर्क जो एरिया है पॉजिटिव रखो, नीचे वाला जो एरिया है वो निगेटिव रखो। और क्योंकि हमें साफ-साफ दिखाई पड़ रहा है कि ऊपर वाला एरिया कम है, नीचे वाला एरिया ज्यादा है, इसका मतलब ओवरऑल जो यहाँ पर सॉल्व होकर वर्क डन निकलेगा that work done will be negative. Simple सी बात है। नेक्स्ट है, कुछ फैक्ट्स हैं वर्क के बारे में, आइए पढ़ते हैं। Work is defined for an interval or displacement, there is no term like instantaneous work similar to instantaneous velocity. तो वर्क जो है वो एक ड्यूरेशन का होता है, एक सर्टेन डिस्प्लेसमेंट का होता है। इंस्टेंटेनियस वर्क जैसा कोई टर्म एग्जिस्ट नहीं करता है। For a particular displacement work is independent of time, यानी वर्क जो है वो टाइम पर डिपेंडेंट नहीं है, डिस्प्लेसमेंट पर डिपेंडेंट है। Work will be same for the same displacement whether the time taken is small और large. When several forces act, work done by a force for a particular displacement is independent of the other forces. यानी एक फोर्स, मान लो किसी एक सिस्टम पे दो तीन फोर्सेस लगे हैं, तो किसी एक फोर्स की वजह से जो वर्क है वो बाकी दोनों फोर्सेस पर डिपेंड नहीं करता है, इंडिपेंडेंट नेचर का होता है। Displacement depends on the frame of reference, so work done by a force is a reference frame dependent, so work done by a force can be different in different reference frames. अलग-अलग रेफरेंस फ्रेम में अगर आप देखोगे तो वर्क की वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों अलग-अलग हो सकती है, राइट, क्योंकि ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर डिपेंडेंट होता, होता है।
Work is done by the source और agent that applies the force. तो भाई जो फोर्स लगा रहा है वही वर्क कर रहा होगा। थीटा जीरो है तो वर्क आपका मैक्सिमम है, पॉजिटिव है। थीटा 180 है तो वो मैक्सिमम निगेटिव वर्क है, राइट। चलिए फिर नेक्स्ट टर्म हमारे पास आ गया पावर। एनर्जी की बात इसके जस्ट बात करेंगे। पावर का मतलब होता है मेरे प्यारे बच्चों rate of doing work, right, यानी कि work done divided by time taken is called power. So power जो है वो सिंपली वर्क अपॉन टाइम होता है। यूनिट्स की अगर आप बात करोगे तो that will be joule per second. Joule per second को ही वॉट कहा जाता है, W A double T, right. तो यहाँ पर देखो इंस्टेंटेनियस पावर भी डिफाइन किया जा सकता है, P बराबर D W by D T. और यहाँ पर अगर आप वर्क को रखो force dot displacement, displacement upon time प्यारे बच्चों वेलोसिटी होता है, तो बनेगा force vector dot velocity vector. तो ये भी पावर का एक फॉर्मूला है। It is defined as the dot product of force vector and velocity vector. Dimensions की बात करें तो M L two T minus three, S I units की बात करें तो वॉट होता है, जिसको हम लोग जूल पर सेकंड भी लिख सकते हैं, राइट। कुछ और भी यूनिट्स हैं भाई, किलो वाट यानी कि थाउजेंड वाट, मेगा वाट यानी टेन की पावर सिक्स वाट्स होता है, हॉर्स पावर 746 वाट के बराबर होता है। एफपीएस यूनिट में देखें तो फुट पाउंड पर सेकंड भी है, लेकिन एफपीएस का अपने इंडियन बुक्स में, इंडियन ऑथर की बुक्स में एफपीएस सिस्टम कुछ खास यूज नहीं होता है, तो उसके लिए परेशान मत होइए। कभी भी किसी भी सिस्टम की मेरे प्यारे बच्चों इफिशियंसी निकालनी हो तो हमेशा याद रखना output upon input multiplied by 100, यानी कि वर्क आउटपुट कितना है, वर्क डन कितना है, डिवाइडेड बाई एनर्जी इनपुट क्या है, right. So output upon input multiplied by 100, that is known as efficiency. अगर 100 का मल्टीप्लाई नहीं किया है तो वही इफिशियंसी 1 में से निकलेगी, राइट। अगर 100 का मल्टीप्लाई कर दिया है तो वही इफिशियंसी परसेंटेज में निकलेगी। तो एक ही बात है प्यारे बच्चों। अब दो तरह के देखो फोर्सेस भी होते हैं, कंजर्वेटिव और non conservative on the basis of work done. अगर, अ, जो वर्क डन है वो पाथ पर डिपेंड नहीं करता है तो वो कंजर्वेटिव फोर्सेस है, राइट। और अगर वर्क डन पाथ पर डिपेंड करता है तो फिर वो नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं। तो पढ़ो जरा, a force is said to be conservative if work done by the force on the particle moving between the two point does not depend on path. अगर वर्क डन जो है वो पाथ पर डिपेंड ना करे तो वो कंजर्वेटिव फोर्स होते हैं। कंजर्वेटिव जैसा आपका ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया, आपका कूलम फोर्स हो गया, है ना, मैग्नेटिक फोर्स हो गया। नॉन कंजर्वेटिव की अगर मैं बात करूँ तो if work done by the force और against the force in moving the body from one position to another depends on path, यानी कि अगर वर्क डन पाथ पर डिपेंड करे तो वो नॉन कंजर्वेटिव फोर्स हो गया। नॉन कंजर्वेटिव का अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊँ तो फ्रिक्शन टाइप के जितने फोर्सेस होते हैं, तो फ्रिक्शन का फोर्स आपका हो गया, है ना, विस्कस फोर्स हो गया, ड्रैग फोर्स हो गया, ये सारे फोर्सेस जो आपके होते हैं they are non conservative forces, यानी जिनमें किया हुआ वर्क पाथ पर डिपेंड करता है। अब आ जाओ डिफरेंस देख लो, इंपॉर्टेंट है। Work done does not depend on the path, लेकिन वहाँ डिपेंड करता है। Work done in a round trip is zero. Conservative forces में राउंड ट्रिप में वर्क जीरो होता है, लेकिन नॉन कंजर्वेटिव में राउंड ट्रिप में वर्क जीरो नहीं होता है, right. When only a conservative force acts within the system, kinetic energy and potential energy can change. However, their sum, that is total mechanical energy of the system, does not change. कह रहे हैं कि अगर केवल कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं तो काइनेटिक एनर्जी चेंज हो सकती है, पोटेंशियल भी चेंज हो सकती है, लेकिन उनका जो सम है यानी कि टोटल मैकेनिकल एनर्जी वो कंजर्व रहेगी, यानी कि मेरे प्यारे बच्चों वो कांस्टेंट रहेगी। फिर जो नॉन कंजर्वेटिव फोर्स, यानी कि work done against a non conservative force may be dissipated as heat energy, यानी कि work done against a non conservative, देखो non conservative force, friction type का फोर्स जहाँ भी आएगा हमेशा ही एनर्जी का लॉस कराएगा, तो वहाँ पर हम कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी नहीं लगा सकते। Work done is completely recoverable, conservative forces हैं तो वर्क डन को हम रिकवर कर सकते हैं, बट यहाँ पर हम वर्क डन को कंप्लीटली रिकवर नहीं कर सकते क्योंकि उस दौरान कुछ ना कुछ एनर्जी का लॉस हुआ ही हुआ है। कुछ एग्जांपल्स हैं, देखो ग्रेविटेशनल फोर्स, इलेक्ट्रिक फोर्स, आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, स्प्रिंग का फोर्स हो गया, इंटरमोलिकुलर फोर्स हो गया, मैग्नेटिक फोर्स हो गया, these all are conservative nature. Friction का फोर्स, विस्कस का फोर्स, एयर रेजिस्टेंस जिसको ड्रैग फोर्स बोलते हैं, या magnetic force due to current carrying element, that is your non conservative force, right. तो कुछ कुछ एग्जांपल्स भी जो है दिमाग में रखिएगा। अब आ जाओ इस चैप्टर के लास्ट कॉन्सेप्ट में। लास्ट कॉन्सेप्ट किस चीज का है प्यारे बच्चों? एनर्जी का, राइट। एनर्जी क्या है? Capacity of doing work. अगर कोई सिस्टम वर्क कर रहा है मतलब उस, उस सिस्टम के अंदर एनर्जी है। So energy is defined as the internal capacity of doing work. When we say body has energy, it means it can do work, right. अगर एनर्जी है तो वो वर्क कर सकता है, और अगर वो वर्क कर रहा है मतलब उसके अंदर एनर्जी है। दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है। डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी देखो तो mechanical energy, electrical energy, optical energy, acoustic यानी कि sound energy, molecular energy, atomic, nuclear energy, these are several different forms of the energies. Mass energy relation तो आइंस्टाइन साहब का बहुत ही फेमस फार्मूला है, E is equal to M C square, right, जहाँ पे उन्होंने बताया था कि energy can be converted into mass and mass can be converted back into the energy, right. Energy scalar quantity है, M L two T minus two dimension है, इसका एसआई यूनिट जूल होता है, अर्ग भी इसका यूनिट है। Kilowatt hour that is also a unit of energy. तो ध्यान से देखिए, वन किलो वाट आवर क्लास 10 से आप पढ़ते चले आ रहे हो, वन किलो वाट आवर जो है थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल्स के बराबर होता है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी एनर्जी का एक यूनिट है, छोटा यूनिट है, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus nineteen joule. One calorie four point two joule होता है, इसको आप हीट वाले चैप्टर में यूज करते हो, सब लोगों ने पढ़ा भी होगा। फिर आ जाओ एनर्जी के different different types. Kinetic energy due to मोशन ऑफ द ऑब्जेक्ट होता है, फॉर्मूला सबको रटा होगा, हाफ एम बी स्क्वायर होता है, ठीक, यूनिट इसका जूल होता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है, मूव कर रहा है, तो मोशन की वजह से जो एनर्जी उसके पास है, that energy is the kinetic energy, और सब लोग जानते हैं इसके बारे में। Relation between kinetic energy and momentum बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं भाई। काइनेटिक एनर्जी प्यारे बच्चों हाफ एम बी स्क्वायर होता है और मोमेंटम जो है वो एम वी के बराबर होता है। अगर इन दोनों इक्वेशंस को आप ध्यान से देखो, पहली वाली जो इक्वेशन है यानी कि फ्रॉम इक्वेशन वन, पहली वाली इक्वेशन में ध्यान से देखिए, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी था हमारा हाफ एम बी स्क्वायर, अगर मैं एम का मल्टीप्लाई करूँ, एम का डिवाइड करूँ, तो इसमें किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। जैसे ही आपने मल्टीप्लाई किया तो बन गया एम बी का होल स्क्वायर और डिवाइड किया तो बन गया टू एम। अब एम बी होता है मोमेंटम, तो बनेगा P square upon two M. तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया। क्या फॉर्मूला आया भैया? काइनेटिक एनर्जी जो है that is P square upon two M, या फिर मोमेंटम जो है इसको मैं लिख सकता हूँ under root two M kinetic energy. ये वाला फॉर्मूला अभी से लेके क्लास ट्वेल्थ तक आपका बहुत ज्यादा यूज होता है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स में इस फॉर्मूले की बात हम लोग कर लेंगे, राइट। तो अच्छा सिंपल सा फॉर्मूला है। अब कह रहे हैं if the momentum of a body is increased n times then its kinetic energy increases. देखो काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में क्या रिलेशन है भैया? काइनेटिक एनर्जी होता है P square by two M, यानी कि सीधी सी बात है kinetic energy is dependent on square of the momentum. तो कह रहे हैं कि अगर मोमेंटम को एन टाइम्स करोगे तो kinetic energy n square times हो जाएगी, सीधी बात है, that will become n square times, right, क्योंकि kinetic energy proportional to P square होती है। नेक्स्ट थ्योरम हमारा है वर्क एनर्जी थ्योरम। देखो वर्क एनर्जी थ्योरम क्या है, इस बात को समझो। पूरे सिस्टम में कितने भी तरह के फोर्सेस लगे हों, रियल फोर्स हो, स्यूडो हो, इंटरनल फोर्स हो, एक्सटर्नल फोर्स हो, कंजर्वेटिव फोर्सेस हो, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस हो, किसी भी तरह का फोर्स हो, उनकी वजह से किया हुआ जो टोटल वर्क डन होता है on the system, that is equal to the net change in kinetic energy of the system. So work done by all forces, that is the net force, that is equal to change in the kinetic energy of the system. यही कहलाता है आपका work energy theorem, right. Derivation देख लो क्या, अगर कोई कांस्टेंट फोर्स है मान लो, तो इक्वेशन ऑफ मोशन हम लगा सकते हैं, we square बराबर U square plus two A S के बराबर होता है। You square इधर ले आओ तो V square minus U square बराबर टू टाइम्स एक्सेलरेशन को फोर्स अपॉन मास लिख सकते हैं, तो F by M into S. और यहाँ से देखो एफ इंटू एस जिसको वर्क आप बोलते हो, देखो एफ इंटू एस जिसको आप वर्क बोलते हो, राइट, बाकी टर्म्स इधर भेजो, एम इधर मल्टीप्लाई में आएगा, टू इधर डिवाइड में आएगा, तो जरा ध्यान से देखो क्या बन गया, एफ इंटू एस जो कि वर्क होता है, राइट, एम इधर भेजो, टू से डिवाइड करो तो वन बाई टू ये टर्म बनेगा। एम जैसे ही अंदर लाओगे, ये देखो फाइनल काइनेटिक एनर्जी माइनस ये देखो initial kinetic energy, that means work done जो है that is change in the kinetic energy, यानी कि final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो वर्क एनर्जी थ्योरम बड़ा ही सिंपल है, आपका थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन से डिराइव होता है, आप उसको सिंपली कभी कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हो, राइट। अब देखो, if there is no change in the speed of the particle, there is no change in the kinetic energy, so work done by the resultant force is zero, right. कहने का मतलब अगर स्पीड में कोई चेंज नहीं हो रहा तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज नहीं होगा, इसका मतलब सारे फोर्सेस की वजह से किया हुआ वर्क डन हमेशा जीरो है। If kinetic energy of the body decreases then work done is negative, that is the force opposes the motion of the body. इसका मतलब क्या है, काइनेटिक एनर्जी अगर घट रही है तो वर्क डन निगेटिव है, राइट, एनर्जी का लॉस हो रहा है। Kinetic energy of the body increases then work done is positive. Kinetic energy बढ़ रही है मतलब वर्क डन जो है वो आपका पॉजिटिव। एक बात और समझ लो, काइनेटिक एनर्जी कभी भी निगेटिव नहीं होती है भाई। हाफ एम we square है, we square हमेशा पॉजिटिव, मास हमेशा पॉजिटिव, तो काइनेटिक एनर्जी कभी भी निगेटिव नहीं हो सकती, राइट, हमेशा पॉजिटिव होती है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर डिपेंड करती है, क्योंकि वेलोसिटी जो है वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर डिपेंडेंट है। अब क्वेश्चन देखो क्या है, क्वेश्चन में हमसे कह रहे हैं 5 KG ball when falls through a height of 20 metre acquires a speed of 10 metre per second, what is, uh, find the work done by the air resistance. एक चीज समझो, अगर 5 केजी का बॉल है और 20 मीटर की हाइट से गिर रहा है तो इनिशियली उसके पास कितनी एनर्जी थी? इनिशियल एनर्जी सोचो उसके पास क्या था, पोटेंशियल एनर्जी, राइट, यानी कि M G H. So 5 into G की वैल्यू 10 ले ले, एच कितना है हमारा 20, तो 100,000 जूल्स हो गया, राइट। अब हमसे कह रहे हैं कि उसकी जो स्पीड है वो 10 हो गई, यानी कि फाइनल एनर्जी जरा देखो कौन सी हो गई, हाफ एम 10 का स्क्वायर करेंगे तो 100 हो जाएगा जी, इसको काटेंगे 50, 50 इंटू 5 करेंगे तो 250, राइट। इनिशियली प्यारे बच्चों एनर्जी थी 1000 जूल की, फिर फाइनल एनर्जी कितनी है 250 जूल की। इसका मतलब work done by air resistance कितना हुआ, खुद ही सोच लो भाई कितना वर्क डन हुआ भाई, that is भाई जितना एनर्जी का लॉस हुआ, कितना लॉस हुआ 750 जूल्स का। भाई पहले एनर्जी उसके पास ज्यादा थी, बाद में एनर्जी कम है, तो फ्रिक्शन ने एनर्जी लॉस कराई होगी। कितनी लॉस कराई, जितना उनका डिफरेंस है, राइट। फिर आ जाओ पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी क्या है, ड्यू टू पोजीशन और कॉन्फ़िगरेशन। किसी भी सिस्टम में उसके पोजीशन या कॉन्फ़िगरेशन की वजह से जो एनर्जी होती है वो आपकी पोटेंशियल एनर्जी कहलाती है। फॉर्मूला बड़ा सिंपल है, M G H, right. It is a scalar quantity, it can be positive, negative और जीरो। एक चीज और समझिएगा, फोर्स जो होता है इसको हम लोग माइनस का D U by D R इस त-, इस फॉर्मूले से भी डिफाइन कर सकते हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। यानी कि force is defined as the negative rate of change of potential energy with respect to position, right. तो ये जो है आपका potential energy, positive, negative, zero कुछ भी हो सकता है। निगेटिव पोटेंशियल एनर्जी जो होता है प्यारे बच्चों वो हमेशा अट्रैक्टिव फोर्स को रिप्रेजेंट करता है। पॉजिटिव पोटेंशियल एनर्जी है तो वो रिपल्सिव फोर्स को रिप्रेजेंट कर सकता है, राइट। जीरो पोटेंशियल एनर्जी है मतलब उन ऑब्जेक्ट्स के बीच में कोई फोर्स नहीं है।
It is a relative quantity and depends on the frame of reference, but change in potential energy is independent of frame of reference. तो पोटेंशियल एनर्जी की जो वैल्यू है वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर डिपेंडेंट है, क्योंकि हाइट डिपेंडेंट है, लेकिन चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो है that does not depend on frame of reference. Potential energy is always defined only for the conservative force field. Non conservative के लिए तो डिफाइंड ही नहीं है। Whenever work is done by the conservative force, potential energy decreases. Whenever work is done against conservative forces, potential energy increases. अगर कंजर्वेटिव फोर्स खुद वर्क कर रहा है तो ये एनर्जी घटेगी, राइट? अगर उसके अगेंस्ट वर्क हो रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी। And it is function of position, doesn't depend on path. Potential energy path पर डिपेंड नहीं करता। इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल देखो। Potential energy of a conservative force field is given by this. तो प्यारे बच्चों पोटेंशियल एनर्जी है A X square minus B x. कह रहे हैं find out expression for the force. तो देखो फोर्स होता है माइनस का d u by d x, क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में भाई, तो माइनस का, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो two a x minus b आ जाएगा, right. So this is two a x, वो भी माइनस का, माइनस का two a x plus b, this is the value of force, पहला पार्ट। फिर कह रहे हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन बता दो। तो भैया इक्विलिब्रियम पोजीशन मतलब जहाँ पर फोर्स की वैल्यू जीरो, तो फोर्स कितना है हमारा माइनस का two a x plus b is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी बी अपॉन टू ए, यही इक्विलिब्रियम पोजीशन है। कह रहे हैं पोटेंशियल एनर्जी एट इक्विलिब्रियम बता दो। इक्विलिब्रियम पर पोटेंशियल एनर्जी कितनी भैया, तो एक्स की वैल्यू उठा के पोटेंशियल एनर्जी के एक्सप्रेशन में रख दो, यानी a times b upon two a का होल स्क्वायर, क्योंकि a x square minus b x है, तो b upon two a, right. मैंने सिंपल एक्स की वैल्यू उठा के रख दिया, तो ये बन गया प्यारे बच्चों a b square upon four a square minus b square upon two a. तो ये बन जाएगा b square upon four a minus two b square upon four a, right. So this is minus का b square upon four a. Check कर लो, पोटेंशियल एनर्जी जो है वहाँ पर निगेटिव है, है ना, और यही इक्विलिब्रियम पर पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू है। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, राइट। फिर आ जाओ इक्विलिब्रियम। तो ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम जो है वो आपका तीन तरह का हो सकता है, स्टेबल इक्विलिब्रियम, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम और न्यूट्रल इक्विलिब्रियम। अब जरा समझना क्या है। स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है पोटेंशियल एनर्जी का मिनिमम होना, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम मतलब पोटेंशियल एनर्जी का मैक्सिमम होना, और न्यूट्रल इक्विलिब्रियम का मतलब पोटेंशियल एनर्जी का कांस्टेंट होना।
राइट। क्योंकि यहाँ पर कंडीशन क्या है कि भाई फोर्स जो है वो माइनस का du over dr होता है, और अगर इक्विलिब्रियम है तो इसका मतलब फोर्स जीरो होगा। It simply means du by dr is equal to zero. du by dr, देखो पोटेंशियल एनर्जी का जो डिफरेंशिएशन है वो जीरो के बराबर है, और वो जीरो के बराबर सिर्फ और सिर्फ तीन कंडीशंस में हो सकता है। या तो पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट होएगी, कांस्टेंट का मतलब आपका न्यूट्रल इक्विलिब्रियम, या तो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होएगी या तो मिनिमम होगी। देखो मैक्सिमम मिनिमम भी जहाँ पर होता है वहाँ भी बेटा पहला डिफरेंशिएशन जीरो के बराबर होता है, राइट। तो यहीं से हमने तीन कंडीशंस निकाला कि अगर मिनिमम वैल्यू है तो स्टेबल इक्विलिब्रियम, मैक्सिमम वैल्यू है तो अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, कांस्टेंट वैल्यू है तो न्यूट्रल इक्विलिब्रियम। खुद ही सोचो, मान लो किसी पहाड़ी के टॉप पर यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है तो पोटेंशियल एनर्जी तो ऑब्वियस है उसकी मैक्सिमम होगी। यहाँ पर ऑब्जेक्ट अगर है तो पोटेंशियल एनर्जी तो ऑब्वियस है भाई उसकी यहाँ पर मैक्सिमम होगी, और ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम का पोजीशन है, राइट। पोटेंशियल एनर्जी का मैक्सिमम होना अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है, क्योंकि जरा सा लेफ्ट में लाओगे तो इधर गिर जाएगा, जरा सा राइट में लाओगे तो इधर गिर जाएगा, राइट। लेकिन अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी पहाड़ी में मान लो सबसे नीचे रखा हुआ है तो ये अब इक्विलिब्रियम, स्टेबल इक्विलिब्रियम का पोजीशन है, जरा सा लेफ्ट में लाओगे फिर वहीं आ जाएगा, जरा सा राइट में लाओगे फिर वहीं आ जाएगा, यानी कि ऑब्जेक्ट अपनी उस पोजीशन को मेंटेन रखेगा अगर आप हल्का सा फोर्स उस पर लगाओगे उसके बाद भी, राइट। तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम है और ये आपका अनस्टेबल है। और अगर कोई ऑब्जेक्ट प्लेन पर रखा हुआ है, इस तरीके से प्लेन पर है, तो भैया जिधर ले जाओगे उधर ही चला जाएगा, तो ये न्यूट्रल इक्विलिब्रियम कहलाता है, राइट। फिर आ जाओ law of conservation of energy, यानी कि अब आपसे simply conservation of mechanical energy की बात कर रहे हैं। तो अभी पीछे हम लोगों ने बात किया था भाई कि अगर किसी भी सिस्टम में सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हों या फिर work done by non conservative force zero हो, तो ऐसे में कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की बात हम लोग करते हैं। Energy can neither be created nor be destroyed, it can just be converted from one form to another form, right. ये तो बच्चों वाला हो गया। जो मैंने आपको अभी बताया वो क्लास 11 में काम में आता है। क्या कि भाई, अ, अगर सिस्टम में सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं तो सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व रहती है, यानी कि total initial energy is equal to total final energy, और यही कहलाता है आपका law of conservation of mechanical energy. इस पर आइए आपको न्यूमेरिकल दिखाते हैं। कह रहे हैं for what minimum value of the mass m1, ये वाला जो मास लटका उसका मिनिमम वैल्यू पूछ रहे हैं। Will the block M just leave the contact with the surface. कह रहे हैं ये वाला ब्लॉक जस्ट कॉन्टैक्ट लीव कर दे। एक चीज सोचो, अगर ये x distance नीचे आएगा तो ऑब्वियस है ये वाला स्प्रिंग x खींचेगा, राइट। तो let us suppose ये x नीचे, अगर ये x नीचे आएगा तो बोलो पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होएगा। कितना डिक्रीज होएगा जी? m1gx, और वो पोटेंशियल एनर्जी किस पर जाएगी? स्प्रिंग की काइनेटिक एनर्जी पे। तो स्प्रिंग में कितनी एनर्जी आएगी? हाफ के एक्स स्क्वायर। अगर वही m1gx half के एक्स स्क्वायर के बराबर होगा तो चेक करो एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आपको मिलेगा k x is equal to twice of m one g.
राइट। और, और एक चीज सोचो, अभी ये उठा नहीं है ना, इसलिए मैंने इसके पोटेंशियल एनर्जी की बात नहीं किया, अभी सिर्फ इसको नीचे लाए हैं और स्प्रिंग खींचा है, बस ये अपनी ही जगह पर है, राइट। तो उसके लिए हमने ये कंडीशन लगा लिया कि भाई loss in potential energy is equal to gain in the springs energy, right है ना। एक तरह की एनर्जी का लॉस अगर हुआ है तो किसी न किसी तरह की एनर्जी का गेन होगा। तो इधर, अ, उसकी ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज हुई क्योंकि नीचे गया, तो स्प्रिंग की एनर्जी में इंक्रीमेंट हुआ। अब आ जाओ एम वाले ब्लॉक के एफबीडी को देखो जरा। एम वाले ब्लॉक पर अगर आप बात करो तो एम वाले ब्लॉक का वेट बोलो डाउनवर्ड लगेगा और स्प्रिंग का जो फोर्स है के एक्स बोलो वो ऊपर लगेगा, राइट। तो आप यहाँ से इक्विलिब्रियम कंडीशन लगा सकते हो कि भैया जो के एक्स है वो एम जी के बराबर भी होगा, राइट। के एक्स की जगह आप अगर एम जी रख दोगे तो जी से जी कटेगा, एम वन की वैल्यू बोलो एम बाई टू आ जाएगी। यानी कि, यानी कि अगर आप स्मॉल एम वाले ब्लॉक को जस्ट उठाना चाहते हो तो वो एम वन जो है वो इसके मास का आधा होना चाहिए। देख लो कितना बढ़िया, कितना प्यारा क्वेश्चन है, और ये कॉन्सेप्ट लगाकर कितना इजीली सॉल्व हो सकता है, राइट। तो कई बार बेटा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी या वर्क एनर्जी थ्योरम ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनसे क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इजीली आपका सॉल्व हो जाता है, राइट। फिर आ जाओ कोलिजन का एक कॉन्सेप्ट है भाई। कोलिजन का कॉन्सेप्ट मैं आपको बता दूँ, अगर एक ऑब्जेक्ट के मोशन की वजह से दूसरे ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन में या उसकी वेलोसिटी में अगर कुछ भी चेंज हो सकता है तो हम बोलेंगे कि भाई दोनों ऑब्जेक्ट्स कोलाइड कर रहे हैं, right. So collision is basically redistribution of the energy and momentum, right. तो पढ़ो जरा, the event और the process in which two bodies either coming in contact with each other और due to mutual interaction of at a distance apart affect each other's motion, velocity, momentum, energy, direction of motion, that is defined as collision. एक ऑब्जेक्ट दूसरे से टकरा जाए वो तो कोलिजन है ही है, लेकिन एक ऑब्जेक्ट की वजह से अगर दूसरा कोई ऑब्जेक्ट अपना डायरेक्शन चेंज कर दे तो that is also known as collision, right. Collision जब भी, भी होता है बेटा दो चीज का कंजर्वेशन मत भूलना। सबसे पहला है कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। कोलिजन कैसा भी हो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हमेशा वहाँ पर अप्लाई होता है। और दूसरा है कंजर्वेशन ऑफ काइनेटिक एनर्जी, लेकिन वो तब लगेगा जब आपका इलास्टिक कोलिजन होगा तब। तो टाइप्स ऑफ कोलिजन पर आ जाओ भाई। डायरेक्शन के बेसिस पर अगर हम देखें तो हेड ऑन कोलिजन या ऑब्लिक कोलिजन। हेड ऑन का मतलब अगर वन डायमेंशनल कोलिजन है इस तरीके से फ्रंट टू फ्रंट अगर कोलिजन हो रहा है तो हेड ऑन कोलिजन कहलाता है। ऑब्लिक मतलब एक ऑब्जेक्ट ऐसे आ रहा हो, दूसरा ऑब्जेक्ट ऐसे आ रहा हो, प्रोजेक्टाइल पाथ पे मान लो, या किसी भी इस तरह के पाथ पर आ रहा है तो वो आपका ऑब्लिक कोलिजन कहलाता है, लेकिन ये सिलेबस में नहीं है, जाने दो। On the basis of kinetic energy अगर हम देखें तो इलास्टिक कोलिजन। इलास्टिक कोलिजन प्यारे बच्चों वो होता है जिसमें, अ, एनर्जी का लॉस नहीं होता है, तो मोमेंटम भी कंजर्व होएगा और यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी भी कंजर्व होएगा। फिर आता है inelastic collision. Inelastic collision का मतलब है कि जहाँ पर एनर्जी कंजर्व ना हो, तो मोमेंटम तो कंजर्व होगा इसमें, लेकिन एनर्जी कंजर्व नहीं होगा। Kinetic energy is not conserve. Perfectly inelastic collision का मतलब क्या है कि दो ऑब्जेक्ट्स कोलाइड करें और कोलिजन के बाद दोनों चिपक जाए, यानी दोनों फाइनली सेम स्पीड से मूव करने लग जाए, तो उसको बोलते हैं perfectly inelastic collision. Normally inelastic collision में क्या होता है कि दो ऑब्जेक्ट टकराए और टकरा करके कुछ ना कुछ डैमेज हो गया ऑब्जेक्ट्स में, राइट, कोई ना कोई ऑब्जेक्ट टूट फूट गया, तो ये जो है आपका वो इनइलास्टिक कोलिजन कहलाता है, एनर्जी का लॉस हो गया। इलास्टिक का मतलब ऑब्जेक्ट टकराया, टकरा के जस्ट सेपरेट हो गया, कोई इसमें डैमेज नहीं हुआ, राइट, एनर्जी का कोई लॉस नहीं हुआ। फिर एक टर्म हम लोग डिफाइन करते हैं कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन या Newton's law of coefficient of restitution. ये न्यूटन साहब ने डिफाइन किया था किसी भी इनइलास्टिक कोलिजन के लिए कि कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जो होता है that is relative speed of separation, relative speed of separation divided by relative speed of approach. Relative speed of separation divided by relative speed of approach, right? So E की वैल्यू 1 होती है इलास्टिक कोलिजन के लिए, E की वैल्यू 0 होती है परफेक्टली इन इलास्टिक कोलिजन के लिए, E की वैल्यू 0 से 1 के बीच में होती है इन इलास्टिक कोलिजन्स के लिए, राइट? तो वैल्यूज को दिमाग में सेट कर लो। अगर E बराबर 1 है, इसका मतलब सेपरेशन की स्पीड और अप्रोच की स्पीड सेम है। देखो सेपरेशन का काम होता है आफ्टर कोलिजन, अप्रोच का काम होता है बिफोर कोलिजन, राइट? तो परफेक्टली इन इलास्टिक कोलिजन है तो खुद समझ लो कि ये जीरो होगा। ये जीरो होने का मतलब relative speed of separation zero है, यानी कोलिजन के बाद दोनों ऑब्जेक्ट सेपरेट ही नहीं होंगे। यही तो डेफिनेशन था परफेक्टली इन इलास्टिक कोलिजन का, राइट? नॉर्मली ये जीरो से वन के बीच में होता है। फिर कह रहे हैं हेड ऑन इलास्टिक कोलिजन। देखो एक मान लो ऑब्जेक्ट ये है, इसका अपना मास m1 है, इसकी अपनी स्पीड u1 है। एक कोई दूसरा ऑब्जेक्ट है m2, इसकी अपनी स्पीड u2 है, राइट? ये मान लो कोलाइड कर रहे हैं एंड आफ्टर कोलिजन m1 वाले की स्पीड हो गई v1 और m2 वाले की स्पीड हो गई मान लो v2 after collision. तो यहाँ पर प्यारे बच्चों आप लोग चेक कर सकते हो कि भाई initial momentum m1 u1 plus m2 u2, ये सिस्टम का इनिशियल मोमेंटम है और फाइनल मोमेंटम है m1 v1 plus m2 v2। So m1 u1 plus m2 u2 बराबर m1 v1 plus m2 v2। ये मोमेंटम कंजर्वेशन का एक्सप्रेशन है और वहाँ से अपने को ये एक्सप्रेशन आया, राइट? अब आ जाओ काइनेटिक एनर्जी में। So half m1 u1 square plus half m2 U two square that is equal to half M one V one square plus half M two V two square, right. यानी कि अगर ये इलास्टिक कोलिजन है भाई तो मोमेंटम भी कंजर्व है, देख लो सिस्टम का initial momentum is equal to final momentum और सिस्टम की initial kinetic energy is equal to system की फाइनल काइनेटिक एनर्जी। यहाँ पर अपने पास सिर्फ दो अननोन्स है, पहला है V1 और दूसरा अननोन है प्यारे बच्चों V2। तो इसको सॉल्व करके हम लोग V1 और V2 की वैल्यू निकाल सकते हैं, राइट। लेकिन इसको सॉल्व जब करोगे तो V1 और V2 का एक खतरनाक सा फार्मूला आता है, तो मैं वो रटने को नहीं कहूंगा क्योंकि मुझे खुद भी रटा नहीं है, राइट। मैं आपसे यही सजेस्ट करूंगा जब भी आए तो इस तरह की बेटा दो इक्वेशंस बनाओ, मोमेंटम कंजर्वेशन की इक्वेशन बनाओ, काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन की इक्वेशन बनाओ और बस सिंपली इसी इक्वेशन के बेसिस पर आप क्वेश्चन को सॉल्व कर दो, काम खत्म। अब यहां पर देखो कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट्स है हमारे पास। क्या? If two bodies are of equal mass, देखो अगर दो बॉडीज का मास इक्वल है तो मैं आपको बता रहा हूं दोनों की जो वेलोसिटी है वो एक्सचेंज हो जाएगी, velocities of both will be exchanged, right. यानी कि जो पहले की इनिशियल वेलोसिटी थी वो दूसरे की फाइनल हो जाएगी और जो दूसरे की इनिशियल थी वो पहले की फाइनल हो जाएगी, right. If the mass of a body is negligible as compare to other, तो इस यहां पर कॉन्सेप्ट क्या है बात समझो। हैवी ऑब्जेक्ट जिसका मास बहुत ज्यादा होता है उसकी सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। यानी कि मान लो अगर, अगर हाथी आ रहा है और इधर से चींटी है वो कोलाइड करने आ रही है, राइट, तो कोलिजन के बाद हाथी के स्पीड पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चींटी जिस स्पीड से आई थी उसकी दो गुनी स्पीड से वो भागेगी, राइट है। तो इस तरीके का काम यहां पर होता है। तो एक कॉन्सेप्ट बस दिमाग में रखो, हैवी ऑब्जेक्ट की स्पीड पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। अब यहां पर देखो कॉन्सेप्ट या क्वेश्चन क्या है, कह रहे हैं ball of mass 2 KG moving with the speed of 5 metre per second. तो ये है आपका 2 केजी का बॉल और ये प्यारे बच्चों 5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से मूव कर रहा है। दूसरी कोई बॉल है जो कि 3 केजी की है, moving in same direction with the speed of 4 metre per second. Coefficient of restitution हमसे बोल रहे हैं 2/3 है। Find the velocities after collision. देखो अगर कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन की कुछ वैल्यू, इसका मतलब ये इलास्टिक कोलिजन नहीं है, this is inelastic collision. तो आप पहले तो मोमेंटम कंजर्वेशन लगाओ, राइट। तो इसका मोमेंटम इनिशियल कितना है 10 है, इसका मोमेंटम इनिशियल कितना है 12, that is equal to M one into V one plus M two into V two, right. ये तो मोमेंटम कंजर्वेशन हो गया। अब कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन से आप बनाओ क्या, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जो कि 2/3 है, that is equal to relative speed of separation. Separation का काम आफ्टर कोलिजन होगा, इसकी स्पीड v1 है, इसकी v2 है, तो ऑब्वियस है v2 बड़ा होगा तभी सेपरेट होगा, तो it is v2 minus v1, बोलो भाई, ये तेजी से भाग रहा होगा ना कोलिजन के बाद, तभी तो सेपरेशन होगा। सो इसकी स्पीड माइनस इसकी स्पीड, तो v2 minus v1 divided by relative speed of approach. Approach की स्पीड क्या है भाई, ये 5 से आ रहा है, ये 4 से आ रहा है, तो 5 माइनस 4 यानी कि 1, that is the speed of approach, right. तो यहाँ से बेटा अपने पास एक और, अ, फॉर्मूला इक्वेशन कह लो आ गया कि भाई 3 को उधर भेज देंगे तो three V two minus three V one is equal to two, ये इक्वेशन नंबर 2 है, राइट। तो ये थ्री we to इसमें भी है, थ्री we to इसमें भी है, एक काम करो दोनों को सब्ट्रैक्ट करो। Equation 1 minus equation 2 अगर आप करेंगे, राइट, तो ध्यान से देखो थ्री we to से थ्री we to cancel हो जाएगा, टू we one है ये भी प्लस हो जाएगा फाइव we one, right. तो five V one is equal to this minus this हमने किया है, तो ये है ट्वेंटी टू माइनस टू यानी कि ट्वेंटी। तो we one की वैल्यू आ गई प्यारे बच्चों 4 मीटर पर सेकेंड। और we one की वैल्यू अब किसी भी इक्वेशन में डाल दो आप, किसी में भी डाल दो, राइट। चलो चलो यहीं पे रख देते हैं, we one की वैल्यू रख देते हैं तो we to आ जाएगा। क्या भाई, three V two minus three V one, तो थ्री we one मतलब twelve, that is equal to two, तो we to कितना हो गया जी, fourteen by three metre per second. तो ये we to की वैल्यू आ गई। तो आफ्टर कोलिजन आपको दोनों वैल्यूज मिल गई, सिंपल। देखो इसके जो न्यूमेरिकल्स होते हैं ना बड़े आसान होते हैं बेटा, अगर ये कॉन्सेप्ट पता है, ये फार्मूला पता है, राइट, कंजर्वेशन लगाना आता है, इसमें कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है। जैसे सॉल्व करोगे you will get your answer, right. So प्यारे बच्चों ये था आपका एक ONE SHOT रिवीजन। आपको आपके इसी ग्रुप पर, सॉरी आपके इसी ऐप पर आपको नोट्स भी मिल जाएँगे, राइट। चैप्टर को मैंने क्विकली रिवाइज करा दिया, बहुत ही छोटा चैप्टर है तो I hope 1 our में कंप्लीट हो गया होगा, राइट। तो इसको बहुत ईजिली, अ, रिवाइज करिए, ठीक है। इस पर कुछ कुछ न्यूमेरिकल्स जो आपकी बुक में एग्जाम्पल्स हों, सॉल्ड एग्जाम्पल्स हों, उनको प्रैक्टिस करिए, राइट। साल भर आपको पढ़ाया गया है, कोई भी डाउट हो you can ask me on Instagram, Telegram, जहां भी आप मेरे को ढूंढ पाएँ वहां से आप अपने डाउट भी पूछ सकते हैं, राइट। मैं आपके साथ बना हुआ हूँ, ठीक है। तो चलिए I hope आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर्स में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।